Hello friends, cook with Ragini Anu channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं ठेले वाला चटपटा चाट। हम लोग कहीं भी मार्केट जाते हैं तो हम लोग चाट खाना ज़रूर पसंद करते हैं। चाट सभी का फेवरेट होता है। अगर कहीं मेला में जाएं या फिर कुछ फेस्टिवल हो तो लोग चाट खाना पसंद करते हैं। तो क्यों ना आज हम घर पे ही ठेले वाला चाट बनाएं, बिल्कुल हेल्दी तरीके से घर के सामानों का यूज़ करके हम चाट बनाएंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम ज़ीरा को भून लेंगे, क्योंकि चाट का सबसे जो मेन इंग्रेडिएंट्स होता है वो ज़ीरा का पाउडर होता है। तो जीरा का पाउडर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने जीरा को फ्राई कर लिया है। जीरा को तब तक फ्राई करें जब तक उसका काल जो जीरा है उसका कलर थोड़ा ब्लैक ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पे जो मेरा जीरा है वो फ्राई हो चुका है। इसको हम ठंडा होने के लिए 10 मिनट तक छोड़ देंगे। जैसे ही जीरा ठंडा हो जाएगा इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो उधर मैं जीरा को ठंडा होने के लिए छोड़ दी हूँ। उसी तवा में यहाँ पे मैं धनिया और मिर्ची को भी फ्राई कर लूँगी। इस तरीके से धनिया और मिर्ची को थोड़ा सा भून लें, इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट और खुशबू आने लगता है। और ये जो चाट का मसाला है वो घर पे ही बना के तैयार करें। तो देखिए यहाँ पे मैं धनिया और मिर्ची को इस तरीके से फ्राई कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे जीरा ठंडा हो गया है, तो चलिए जीरा को पीस लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने जीरा को मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है। तो देखिए जीरा का एक अच्छा सा पाउडर बन गया है। इस तरीके से जो धनिया और मिर्ची का जो मैं भून के रखी थी उसको भी मैं पीस लूँगी सेम प्रोसेस से। तो इस तरीके से चाट बनाने के पहले आप पहले उसके मसाला का तैयारी कर लें। तो देखिए यहाँ पे जो धनिया पाउडर और मिर्ची का पाउडर बनके तैयार हो गया है, मसाला हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए अब चलते हैं छोला बनाने के लिए। यहाँ पे हमने पीला वाला मटर लिया है। आपके पास जो मटर अवेलेबल है आप उसे लें। कहीं कहीं पे मार्केट में ग्रीन मटर भी मिलता है तो आप उसे भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैं मटर को पूरे रात भिगो के रखी थी। आप चाहें तो पाँच से छः घंटा भी भिगो सकती हैं। उसके बाद मटर को प्रेशर कुकर में डाल के इतना पानी डालना है कि मटर अच्छे से डूब जाए। उसके बाद तीन से चार चम्मच नमक डालना है ताकि जो मटर है उसके अंदर नमक चल जाए। और दो से तीन चम्मच हल्दी डालना है ताकि कलर थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे। नमक और हल्दी डालने के बाद इसका ढक्कन लगा के इसको दो से तीन सीटी लगाना है। तो देखिए यहाँ पे दो से तीन सीटी आ गया है और इसका प्रेशर भी निकल गया है। देखिए जो छोला है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से पक गया है। इस तरीके से आप हाथ से दबा के चेक कर सकते हैं। अगर छोला जो नहीं पका है तो आप फिर से इसे एक सीटी लगा दें। तो यहाँ पर जो मेरा छोला है वो अच्छे से पक गया है। उसके बाद उसी प्रेशर कुकर में मैं यहाँ पे हाफ के जी आलू ली हूँ। आलू को अच्छे से छील के दो से तीन पानी से मैं यहाँ पे धो ली हूँ।
उसके बाद यहाँ पे आलू में भी दो से तीन सीटी लगाना है। तो यहाँ पे आलू को प्रेशर कुकर में डाल के दो से तीन सीटी लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो से तीन सीटी आ गया है। गैस को बंद करके दस मिनट के लिए छोड़ दी थी। जैसे ही इसका सीटी बाहर आ गया है तो देखिए यहाँ पे जो आलू है वो अच्छे से पक गया है। इस तरीके से चाकू के हेल्प से चेक कर लें। तो यहाँ पे आलू अच्छे से पक गया है। इसको अब एक बर्तन में मैं निकाल ली हूँ। जैसे ही आलू ठंडा हो जाएगा तो इसको हम एक स्पून के हेल्प से या हाथों के हेल्प से आप इसे इस तरीके से मैश कर लें। तो यहाँ पे मैं चम्मच की हेल्प से सारे आलू को मैश कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, चाट सभी को पसंद आने वाला है। तो एक बार मेरा जो रेसिपी है उसको ट्राई करें और घर में एक बार ज़रूर बनाएँ तो आपको पता चलेगा कि जो ठेले वाला चाट हम लोग खाते हैं उससे ज़्यादा ही टेस्टी चाट हम घर पे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे आलू है वो अच्छे से मैश हो चुका है। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, उस कढ़ाई में तेल डाल के थोड़ा सा हल्दी डाला। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो गया उसके बाद छोलों को यहाँ पे डाल के तीन से चार मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है। तो यहाँ पे छोलों को डाल के मैं फ्राई कर ले रही हूँ। उसके बाद जो आलू मैश करके रखी थी उस आलू को इस छोले में डाल देना है और डाल के अच्छे से फ्राई करना है। यहाँ पे मैं थोड़े से आलू को समोसा बनाई हूँ। तो मेरा दूसरा जो वीडियो है चैनल पे समोसा का वीडियो पहले से अवेलेबल है, तो इसलिए यहाँ पे मैं समोसा का रेसिपी नहीं दिखाई हूँ। तो अगर आपको समोसा का रेसिपी चाहिए तो मेरा चैनल पे जाके वीडियो को ज़रूर देखें। तो देखिए इस तरीके से आलू और छोलों को अच्छे से फ्राई कर लें। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी मैंने पहले भी डाला था छोलों में, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी कम लग रहा है तो फिर से मैं यहाँ पे एक चम्मच हल्दी डाल दी हूँ। तो इस तरह से हल्दी पाउडर डालने के बाद छोलों को चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है ताकि जो उसका कच्चापन है वो चला जाए। उसके बाद यहाँ पे दो से तीन चम्मच नमक डाल दें। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें, क्योंकि जो नमक है वो बाद में चाट में भी पड़ेगा, तो उतना ही नमक डालें जितना कि ज़्यादा ना हो जाए। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच नमक डाल दिया है। छोला अच्छा सा फ्राई हो गया है। अब एक बर्तन में मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये छोला है वो अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं समोसों को तल ले रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने बता दिया कि मेरे चैनल पे समोसा का वीडियो अवेलेबल है, आप एक बार जाके ज़रूर चेक करें। तो अगर आप घर में चाट बना रहे हैं तो समोसा ज़रूर बनाएं, क्योंकि बिना समोसा का चाट थोड़ा अधूरा अधूरा लगता है। तो यहाँ पे मैंने समोसा बनाया है। तो इस तरीके से देखिए सारे समोसों को तल लें। तो देखिए जो मैंने सारे समोसों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप अपने हिसाब से बनाएं, आपके घर में जितने लोग हैं उतना समोसा बनाएं। और जो समोसा का आटा था उसी आटा को मैंने थोड़ा सा नमकीन कट कर दिया है और काट के इस तरीके से फ्राई कर लें।
ये चाट के ऊपर डालने से बहुत ही टेस्टी लगता है और ये खाने में बहुत ही क्रंची लगता है। तो इस तरीके से थोड़े से जो समोसा का आटा है उसको बचा के रख लें और इस तरीके से नमकीन बना लें। तो देखिए यहाँ पे नमकीन को मैंने फ्राई कर लिया है, जैसे ही कलर गोल्डन ब्राउन हुआ तो यहाँ पे मैंने उसको छान के निकाल लिया है। तो यहाँ पर जो चाट है उसका सारा इंग्रेडिएंट बन के तैयार हो गया है। ये देखिए छोला है जो फ्राई करके हमने रखा है वो छोला है और इधर जो समोसा मैं बना के रखी वो समोसा है। उसके बाद धनिया पत्ता प्याज को कट करके रखी हूँ, एक बड़ा सा प्याज को मैं अच्छे से धो के काट ली हूँ और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे प्याज के पत्ता लिया है और दो हरी मिर्च ली हूँ मैं। उसके बाद यहाँ पे जो नमकीन बना के रखी वो नमकीन है। तो इस तरीके से ज़रूर नमकीन बनाएं, इसे चाट का स्वाद है वो दोगुना हो जाता है। अगर आपके पास नमकीन नहीं है तो आप उसके ऊपर जो sev आता है वो भी डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इमली को मैं भिगो के रखी थी दो घंटा से और ये दही है। उसके बाद मसालों में यहाँ पे मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, जो अभी मैं बनाई हूँ वो ज़ीरा का पाउडर है। उसके बाद यहाँ पे chaat masala ली हूँ और ये धनिया और मिर्ची का जो पाउडर बनाई थी वो है। उसके बाद ये नमक है, आपके पास जो नमक है, अगर ब्लैक नमक है तो ब्लैक नमक लें। उसके बाद काश्मीरी लाल मिर्च ली हूँ और ये घर का बनाया हुआ धनिया का चटनी है और थोड़ा सा मैं किशमिश ली हूँ। तो फ्रेंड्स ये सारा जो इंग्रेडिएंट्स है वो घर का बनाया हुआ है और सब एकदम हेल्दी है और हाइजीन है। तो आप इस तरीके से ज़रूर घर पे चाट बनाएं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, उसमें मैंने गर्म पानी होने के लिए रख दिया है। जैसे ही मेरा पानी गर्म हो गया तो देखिए ये जो छोला को मैं फ्राई करके रखी थी उसको मैं यहाँ पे डाल दूँगी। तो पहले आप थोड़ा सा पानी डालें, उसके बाद छोलों को थोड़ा सा मिला लें। उसके बाद आपको जितना लोगों के लिए आप बना रही हैं उस हिसाब से आप पानी डालें। तो देखिए यहाँ पे जो सारे छोला है उसको मैंने यहाँ पे डाल दिया कढ़ाई में। उसके बाद अब मुझे जितना चाहिए चाट उतना मैं बनाऊंगी। मैं यहाँ पे तीन से चार लोगों के लिए बना रही हूँ, तो उस हिसाब से मैं यहाँ पे पानी डालूँगी। तो यहाँ पे सारे छोलों को यहाँ पे मैं डाल दी हूँ और आप अपने हिसाब से पानी डालें। पानी डालने के बाद इसमें बॉयल आने दें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा धनिया का जो पत्ता है उसको भी मैं डाल दी हूँ फ्लेवर के लिए। और यहाँ पे फ्लेम को मैंने हाई कर दिया है ताकि जो चाट है उसमें अच्छा सा उबाल आ जाए। तो देखिए यहाँ पे जो चाट है उसमें अच्छा सा उबाल आ गया है। अब जो मसाले हमने रखे हैं उस मसाला को यहाँ पे यूज़ करना है। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच जीरा पाउडर का यूज़ किया है, दो से तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर का जो मिक्सचर बनाई थी उसको यूज़ की हूँ। उसके बाद तीन से चार चम्मच chaat masala का यूज़ की हूँ। उसके बाद एक से दो चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ की हूँ। तो सारे मसालों का जो भी मसाला है सबको यहाँ पे दो से तीन चम्मच यूज़ करना है। यहाँ पे तीन चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक फ्रेंड्स पहले भी मैं डाली थी उस तो नमक ध्यान रख के डालना है। तो यहाँ पे मैंने सारे मसालों को डाल दिया है। तो फ्रेंड्स देखिए अच्छा सा जो उबाल है वो चाट में आ गया है। उसके बाद यहाँ पे जो समोसा बना के रखी थी, उस समोसा को तीन से चार समोसा को यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े कट करके इसमें मैं डाल दूँगी, ताकि जो चाट है वो अच्छा सा थिक हो जाए और समोसा है उसमें भी एक अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो इस तरीके से आप समोसों को ज़रूर डालें छोटे छोटे टुकड़े करके। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार समोसों को डाल दिया है। उसके बाद इस यहाँ पे दो से तीन मिनट तक और पकाएँगे ताकि जो समोसा है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से चाट ज़रूर बनाएँ, क्योंकि हम लोग बाहर अगर ठेले पर चाट खाते हैं तो एक प्लेट चाट बहुत थोड़ा सा होता है। खाने के बाद लगता है कुछ खाए ही नहीं है, तो क्यों ना हम घर पे ही वैसा चाट बनाएँगे और एक प्लेट की जगह दो से तीन प्लेट खाएँगे। तो देखिए यहाँ पे मैं फ्लेम को बंद कर दी हूँ और चाट बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे सर्व करने के लिए पहले मैं समोसों को टुकड़े कर ले रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप चाट के लिए समोसा बना रहे हैं तो उतना नहीं क्रिस्पी बनाना है, आप थोड़ा सा थिक समोसा बनाएँ ताकि वो छोलों के साथ भीग जाए और उसके बाद वो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा थिक समोसा बनाती हूँ चाट के लिए। तो देखिए यहाँ पे समोसों को मैंने टुकड़ा टुकड़ा कर दिया है। उसके बाद जो छोला है बनाई थी उसको यहाँ पे डालना है, इस तरीके से समोसा के ऊपर छोलों को डालना है। तो आप जितना खाना चाहते हैं आप अपने प्लेट में उतना डालें। तो देखिए इस तरीके से मैं प्लेट में सारे छोले जो चाट है उसको मैं यहाँ पे डाल दी हूँ। उसके बाद यहाँ पे जितना भी मिर्च मिर्च और धनिया पत्ता कट करके रखी थी सबको यहाँ पे डालना है। तो पहले मैंने प्याज को डाला, उसके बाद मिर्च डाला। मिर्च डालने के बाद यहाँ पे दो से तीन चम्मच दही डालना है। अगर आपको दही ज़्यादा पसंद है तो आप दो से चार चम्मच और बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच दही डाला है। दही डालने के बाद दो से तीन चम्मच धनिया पत्ता का चटनी डाली हूँ। उसके बाद दो से तीन चम्मच इमली का जो रस है उसको डालना है। उसके बाद एक से दो चम्मच यहाँ पे chaat masala डालना है। उसके बाद एक चम्मच यहाँ पे ज़ीरा पाउडर डालना है। एक चम्मच लाल मिर्च का और धनिया का पाउडर जो है उसको मैं यहाँ पे डाली हूँ। और जो लास्ट में सेब बना के रखी थी इसके ऊपर से डाल देना है। और अच्छा दिखने के लिए यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा छिड़क दें और सबसे लास्ट में धनिया का पत्ता डाल दें ऊपर से। तो देखिए ये जो हमारा चाट का प्लेट है वो लग के तैयार हो गया है। आपको ये रेसिपी कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा।